आज खास मोके पे लाइव आयूं मैं बहुत खम लाइव आती हूं दरसल थोड़ा सा लगे हुए हैं किसानों को समर्थन करने में उनका शिर्वाद लेने के लिए मेरी एक आप इसे अपील मानिये या वोटिंग मानिये या अपना सैयोग मानिये मेरा सबी से एक सवाल है पहली बात तो मैं बता दू कि मैं आज लाइव क्यों आई हूं मेरे देशवासी किसान भाई और युवाओ से और मुझे किसानों की आवाज उठाने से कुछ संगठन कुछ लोग मुझे रोक रहे हैं क्योंकि मैं किसान कल मुझे पता चला था कि मुझे वहाँ आने के अवाज नहीं हैं यह किसानों की आवाज हैं क्या मैंने देश संगठन की यह स Hogwarts की रहे घृत अवायों के वुझे कि मुझे कि ऊग Carry फैसला की वो दूर रही. और अन्दोलन में ना है, क्योंकि मैंने किसी संगटन को थोड़ी ना अपना समर्थन दिया था, मैंने तो देश के दूसानों को दिया था अपना समर्तन और आगे भी मैं देती रहूंगी इन्हें किसने अधिकार दिया कुछ संगटनों को किसने अधिकार दिया कि मैं किसानों की आवाज उठा रही हूं तो यह मुझे रोके आज तक कोई एक ऐसी वीडियो भी नहीं है कि जिसमें मैंने किसानों के सीधी भाजा जानते हैं तो क्या मैंने गलत किया किसानों का साथ दे करके मैं आज भी किसानों के साथ हूं और इनके रोकने से नहीं रूकूंगी क्योंकि अगर कोई अधिकार मुझसे मेरा कैसे चीज़ सकता है और यह आप मुझे सब बता है जितने भी मेरे देस में जितने भी यू आए क्या उनका फैसला है कि पूरमपंडित अंदुलन से दूर रहे मैं क्यों रहूं अंदुलन से दूर यह सवाल है मैं अपनी बात को रखूंगी उनसे सवाल करूंगी प्रेस कॉन्फरेंस भी मैं करूंगी पूछूंगी ना जब मैंने अपना समर्तन द बोला था कि तुम छोड़के चले जाओ वो चोड़के चले गए तो और लोग बीम सिंग जी चोड़के गए तो उनके काल्य करता कर रहे हैं संगठन में काम यह सवाल मुझी से क्यूं है इसका मतलब मुझे हटा करके क्योंकि सभी लोग जानते हैं कि पूनम पंडित को किस किसानों के साथ में कई अत्याजार होने का तो एक इशारा नहीं है कि इसको हटाओ और यहां पर भी शड़ियन तो नहीं हो रहा है उनके साथ कुछ दोका तो नहीं हो रहा है क्योंकि मैं निस्पक्ष तरीके से अधिकार की आवाज उठाई आप लोगों की सच के लिए मैं मैंने आवाज उठाई क्या मैंने गलत किया आप मुझे बताईए हाँ अगर आपको गलत लगे तो आप गलत बताना आपको लगे कि मुझे नहीं जाना है आंदोलन में नहीं मुझे जाना है किसानों के साथ नहीं मुझे आवाज उठानी है तो मैं आपकी आपकी कहने से र जैसे युवा की आवाज जो हृ वो पोँच रहे है जैसे युवा के जरी है कई ऐसो तो नहीं मुझे अटाक करके ये लोग अंदर से कुछ किसानों के साथ मैं दोका कर रहे हैं कुछ लोग जो चो कर रहे है जिनों ने इस बात की क्योंकि ये किसी एक बंदे का फैसला नहीं है कुछ चंद लोगों का फैसला है ये पूरे देश का अनधाता का फैसला नहीं है ये युवाओं का फैसला नहीं है ये जिर्फ चंद लोगों का है क्या देश का युवा और अनधाता चाहता है कि मैं पूनम पंडित आंदोलन मे अपना समर्तन ना दू आपकी आवाज बनके मैं मीडिया से बात ना करूं आपकी आवाज को मैं बनके जो बोलती हूं मैं उसको ना बोलू जितने भी देश में देशवासी हैं मेरे और जितने भी युवाँ हैं जितने भी किसान बुजरुग हैं जिनोंने मुझे अपना इत कि पूनमपंडित की भासा से अमें दिक्कत है बाइ हम तो गाउवरण आदमें मारे हैं यह नहीं बोलते हैं बटाओ इसमें मैं क्या खर सकती हूँ गाउ में जायए ना आप पता करिये कि गाउव में ऐसे बोलते हैं नहीं बोलते हैं आगर मैंने कोई या मेरी भाषा में गाली हो या मैंने किसी भी नेता को या किसी भी को बिना सम्मान के मैंने बात की हो आप बताईए ना मुझे सभी लोग बताए क्या आप जितने भी देश में मेरे 135 करोड जनता है क्या ये सभी का आदेश है मेरे लिए क्योंकि मेरे लिए जंता का अदेश, किसानों का अदेश, युवाव का अदेश महत्व रखता है, ना कि लोगों का कुछ चंद संगठनों के जो महमान हैं, जो नेता हैं, उनका अदेश मेरे लिए माइने रखता है, उनका नहीं रखता है मेरे लिए माइने, मेरे लिए आप लोगों कादे समाईने रखता है आप बताइए मुझे कि क्या मैं आप किसान संग किसान अंदुलन को सयोग नहीं करूं क्या बताइए अगर मैं किसान अंदुलन को सयोग ना करूं तो क्या आगे इन फ्यूचर यूवाव को मेरी कोई जरूरत नहीं है क्या आप सभी किन चंद लोगों के कहने पर ये मंच से इनोंने ये बात कही कि पूरण पंडित को वालेंटियर्स को कराया जाता है अफ़गत की इनको। आने से रोके किस के कहने सा आप उनके नाम बताईए ना क्योंकि मेरे मैरी मैनेजिन की बात रखी है। बहुत लोग हैं जो मुझे आशिरवाज देते हैं, बहुत लोग हैं जो मेरे साथ में युवा खड़ा हुआ है, मैं जानती हूँ सभी बहुत मेरे साथ में हैं, तो वो भी तो जानना चाहते हैं, कि आपने इसकी आवाज क्यों रोकी है, किसके कहने पर रोकी है, जो आप बत ना नदाता मुझे सपोर्ट करता यूवा सेयो करता महिलाय सेयो करती क्या आपने एक बार उनकी सहमती ली कि पूनम पंडित को आने से रोके ली आपने उनकी सहमती इसे पूछिए ना यह इसका मतलब कुछ सरक किसानों के साथ मैं कुछ लोग अंदर जिन है सामाजिक तत्व कहते हैं यह लोग अपनी बासा में इसका मतलब अंदर से यह लोग हमारे साथ में फिर से कुछ चीट करना चाहते हैं कोई चोड़के चला गया मेरी क्या गलती है इसमें बीम सिंग जी चोड़के चले गए लेकिन उनके लोग तो यहां पे है ना किसानों के लिए मैनत कर र आदेश है वो मेरे सिर्माते हैं इनके आदेश को मैं आदेश नहीं मानूँगी आप देश की जनताकार किसानों का जो आदेश है मैं उसको अपने सर्माते पर रखूंगे अगर आप सभी लोग कहेंगे कि आपको नहीं जाना है अंदोलन में हमें आपकी कोई जरूरत नही हैं अंदोलन में तो मैं बिल्कुल नहीं जाओंगी आप का अधिस मेरे सिर माते होगा लेकिन मैं इन लोगों का अधिस क्यूं मानू कारण तो बताइए एक वीडियो वो भी निकाल के लाईए अगर जिस वीडियो से मेरी दिक्कत है मैंने किस वीडियो में मैंने अपने से बड़े का अपमान किया किस वीडियो में मैंने किसी नेता का अपमान किया क्या मैंने का मेरी की गलती है सुरू से ये लोग मुझे रोक रहते मेरी गलती है कि मैंने अपनी बात को बेबाग बोला निडर होके बोला क्या आने वाले कल में जो युवा है आने वाले कल में मेरे जैसा युवा, अगर आपके समर्तन में होगा, आपके लिए आवाज उठाएगा, तो इसका मतलब ये लोग उसकी भी आवाज को दवाएंगे, अब बताईए मुझे मैंने किया क्या ऐसा, आप कारण बताईए मेरी प्राइबलम बताईए हम बात करते हैं उस बात पर मुझे समझाइए ना या फिर आप मेरे को बाईकाट करके इनके किसानों के साथ में कुछ चीट करना चाहते हैं आप ये भी तो बता आए घरन बताईए जब पहले आप मेरे साथ में जो संगटन वहां पर है बहुत से लोग मेरे साथ में वीडियो में कहते थे हमारी बेटी हमारी बेटी किसान की भी लोगवाटी वहाँ से चोड चोड़कर भागेते क्या मैं चोड़कर मेहीं किया तुर। कि नहीं किया 19 तारीख में जिस दिन मैंने देखा महांं इतनी पुलिस है मैंने तुरंत कंटिन्यू किया और आज तक भी मेरी इतनी तबेद करावे में फिर भी कई कोई मुझे यह न बोलते फिर से कि पूनमपंडित क्यों नहीं आ रही है पूनमपंडित इतने दिनों से आ रही है जब से तो इनको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई त यूवाओं को रोकना चाते है उनकी आवाज को दवाना चाते है यूवा पढ़ा लिका हो रहा है भाया तो फिर कैसे न बोलेगा वो बताईए मेरे घाओं के जो किसान है मेरे जिले के किसान कितनी उमीद करते है मेरे राज्जे के किसान मुझे कितनी उमीद कर रहा है मेरे इंदेस का जिसान मुझसे कितनी उम्मीद कर रहा है, मेरे युवा मुझосे कितनी उम्मीद कर रहा हने वाले कलब है, क्यूत उन्हों ने ऐसा किया, ऐसा क्या इनको लगा वह कारण भी तो बताईए, या आप उमारे साथ कुछ धोका कर रहे हूं मेरे जैसे ही बोलने वाले युवा को रोकना चाह philosophical क्यों कि आपने दोगा ये कारण तो बताईए मैं भी कारण जाना चाहती हूँ आप भी जानिये सभी लोग आईए यू वाउ से मेरा नुरोद है आज मेरी हवाज कोई लोगों ने दवाने की कोशिश करी क्या ये इनका प्लेट फॉर्म है नहीं ये हमारे देश के अन्यदाता का प्लेट फॉर्म है ये हमारे देश का जो अन्यदाता है उसका है इनका थोड़ी ना है आप सभी से मेरा नुरोद है जितने लोग मुझे देख रहे है अगर मैंने कुछ गलत किया है तो आप मुझे परसनली भेजिएगा कि आपने ये गलत किया है मेरे इन बॉक्स में मैं चेक करूंगी अगर मैंने कोई गलत नहीं किया है अगर मैं आगे आपके लिए कुछ हूँ आपकी आवाज मैं बन सकती हूँ तो मेरा सभी सेनु रोध है कि आप इस बात को उठाइए पूनम बंडित को क्यों रोखा जा रहा है क्या इनको अब मेरे से डर लगने लगा है बताइए क्या मेरे से डर ने लगे है क्या ये चंद लोग पहले तो मुझे इन्हों ने सिर्फ एक भाना बनाया है कि सारा का सारा रुख मेरी तरफ आ जाए और मेरे किसानों का कुछ नुकसान हो जाए अगर मैं वहाँ पे हूँ अगर वहाँ पे मैं हूँ सिर्फ एक चाय की और एक लंगर में जो बंडारा हमारा माल लगा होता है उनके दो रोटी के गुनागार मैं हूँ और मैंने किसी से कुछ नहीं लिया, मैंने निस्वक्ष काम किया, तो फिर इन्होंने मुझे क्यों रोका, क्या इन्हें मेरे बोलने से डर लगने लगा, बताईए आप मुझे, इनसे सवाल करिये, मेरा नूरोद है, 14-15 लाजार आप बोलिये, सबीर बोलिये, अगर आप चाहते हैं कि मैं युवाओ की आवाज बनू आगे, और मैं किसानों के साथ थी, हूँ और मैं रहूंगी, ये अधिकार मुझे कोई नहीं चीन सकता, कोई भी संगटन मुझे अधिकार नहीं चीन सकता, कोई भी नेता मुझे ये अ युवाव को तो आप भी बोलिए आपको भी फिर ये रोकेंगे और मैं चाहते हूं सभी बोले मेरे युवाव से अनुरोद है कि अपनी बात को ज़्यादा से ज़्यादा रखिए और आप चाहते हैं कि आपके लिए मैं कुछ बोल सकती हूं या आपका मैं समत्तन कर सकती हू कर सकती हूँ तो अमक्रम laisser क्यों पूछ साओ कारण तो बता ऑढ़ हो जो मेरे भोले से कहा है कि भासा में दुक्त है देशब् Compared की ज्या थे उविआते वूख पैसी जो आपको नहीं पता है आप लोग कैसे बोलते हो क्या मने एक भी गाली का इस्तमाल किया क्या मने एक भी शब्द ऐसा कहा जो मेरे किसानों को आर्ट हुई हो यूवाओ को मेरी वज़े से दुख हुआ हो क्या मने कहा या किसी भी बड़े नेता जिनके खिलाफ आज आंदोलन चल रहा है क्या मैंने उनके लिए कोई गलत शब्द इस्तमाल किया क्या मैंने उनके लिए कोई गाली इस्तमाल की तो क्यों इन्हों रोका पूछिया आप इनसे अनुरोद है मेरे सभी से जादा लेकिन मेरा अधिकार कोई संगठन या कुछ संगठन के जो नेता है जो हमारे सा मैं ऐसा लग रहा है मुझे इनकी इन हरकतों से कि ये धोका करने वाले किसानों के साथ मैं तो मैं किसी संगठन के नेता की वजह से रुकने वाली नहीं हूं मैं संगटन की मोताज नहीं हूँ मैं अन्य दाता के समरतन की मोताज हूँ और मैं अपने युवाओ के समरतन की मोताज हूँ और महिलाओ के सहयो की मोताज हूँ मैं किसी संगटन की मोताज नहीं किसी दल की मोताज नहीं जब मैं किसी पार्टी से नहीं आज तक मैंने किसी पार्टी को सपोर्ट नहीं किया, कितनी भी विपक्ष में पार्टी हैं, किसी पार्टी को मैंने सपोर्ट नहीं किया, किसी पार्टी के बंदे को मैंने सपोर्ट नहीं किया, आज तक भी, और जब मैं किसी पार्टी से होनी तो इन्हें मुझसे भै कैसा, इन्हें भह तो मुझे से इसलिए है कि ये लोग जो हमारे किसानों के साथ में धोका करने वाले हैं और इन्हें पता है कि पूरम पंडित अपनी आवाज रख रही हैं और मैं वहाँ से जाने वाली नहीं हूं मैं वह से तब तक नहीं जाने वाली हूँ, तब तक मैं बोलती रहूँगी, तब तक इनको नया है ना मिल जाए, तब तक बैट के बात ना हो जाए, किसानों की और सरकार की, बात क्या पहल मैं बढ़ा रही हूँ, मैं बोल रही हूँ कि बात करो, बात करो, किसानों की बात र जाता और उसके बाद भी इनको कोई समस्य आती है किसानों को तो मैं बोलती रहूंगी अडिक रहूंगी अपनी बात में मेरा वादा में किसी की रोकने से नहीं रुकूंगी भाईया अगर मैं गलत हूँ मैं लाइव हूँ आप मुझे बताईए मेरे जिस जिस बंदे को मैं मैं गलत लगू तो आप मुझे बताना मिरे इंन बॉक्स में मैं चेक करूंगी अगर मैं गलत नहीं हुँ तो मिरी यह जो मैं लाइव आ हो, किसी युवा की आवाज को और सच की आवाज को ये धवा सके लाख बार ये सोचने में मजबूर हो और तब भी ये धवा ना पाए ये मेरा वादा है आप से कि मैं आपके साथ हूँ और मैं रहूंगी और मेरी रिक्वेस्ट है आप से ये कहां तक पहुँचा है किस-किस ने मेरा समर्तन किया है किस-किस ने मेरी बात देखूंगी लेकिन मुझे आपके आशिरवाद की जरूरत है यूवाओ के साथ की मुझे बहुत जरूरत है क्योंकि मुझे इनकी इस हरकत से बिल्कुल ऐसा साफ की इसको निकालो भाईया ये किसानों की बात बहुत रख रही है क्योंकि अंदर भी तो ऐसा माजिक तत्व घुस गए है न उनकी तो इनसे पहचान नहीं हो रहे है मेरी पहचान मुझसे पूछते है बिठा बिठा गर के मेरी पहचान मुझसे पूछते उनकी तो नहीं रही है उनको निकालो भाया बीम सिंग जी छोड़ कर गए ते उनके कितने लोग यहां किसानों को अपना समर्तन करने है कितना लोग सहोग यहां करने है बताए बीम सिंग जी गए तो उनके समर्तन को कि क्या गलती है वो तो इसमघनार में छोड़कर गया है मैंने साफ कह दिया कि मेरा कोई भी व्यक्ति हो भानु जी हो इसमें कोई भी मेरा रिष्टब न बानु जी से ना बीम जिग्जी से है क्योंकि उन्होंने किसानों को यहां छोड़ा जो बात थी आप बैट के निम्टा थे आपने गलत किया तो यह भार-बार इस बात पर क्यों गोड़ देने ने उनकी पदादीकारी है उनकी यह हैं उनकी भई मैंने उनको समर्तन अपना दिया किसानों क को ना कि मैंने किसी संगटन को मैं उनके यह गई उन्होंने मुझे empire love Lehr उन्होंने मुझे अपने अब कोई मुझे आशिरवाद के रूप में दे रहा है पल इये जो की किसांओ के कर आशिरवाद को नहीं ले किया भई मैं तो किसानों के साथ हूं ना मैं किसी दल की मौतास थोड़ी हूं मैं किसी संगटन की मौतास थोड़ी हूं मैं शुरू में आई थी किसानों के पास जब पूरे भारत में मेरे वीडियो देखे जाने लगे तो मैं वहां भी गई दौरा करने के लिए जैसे जाते ह सिंगू वोडर टीगरी वोडर सब जगह में गई तो उन्होंने मुझे वहां पे संबान किया इन्होंने नहीं किया जिन्होंने ये बात कहिए कि इसको नहीं आना तो मुझे आप संबान देते मैं तो आपका भी संबान लेती आप देखे तो देखते आपने नहीं दिया आपने पता नहीं क्या रहा अब वो चले गए मैं हूँ न आज भी किसानों के साथ हूँ और मैं रहूंगी कितनी ये कोशिश कर ले आगे भी मैं रहूंगी ये एक महिला की आवाज को दवाना चाते हैं ये एक यूवा की आवाज को दवाना चाते हैं ये किसानों की आवाज को दवाना चाते हैं इसका मंदल मतलब अंदर से कुछ शडियंतर है तब ही तो क्योंकि मैंने तो बात ही किसानों के पक्ष में रखी बात ही यूवाओ की रखी, बात महिलाओ की भी रखी आने वाले कल के लिए, आने वाले कल मैं महिलाओ को साथ दूँगी अपना, और मैं यूवाओ को भी साथ दूँगी, ये मैंने बात रखी, मैंने तो कुछ बात गलत ही नहीं रखी, इनका धर की इस बात की मुझे टेंसन है, की बताओ, ये इनका फैसला है, या देश के किसानों का फैसला है, देश के युवाओ का फैसला है, कि पूरम पंडित आंदोलन में सपोर्ट नहीं कर सकती है, तो मुझ किसानूंगी कैसे जो नेगटिव लोग हैं वो मुझे मेरे इन बॉक्स में करें मैसीज और जो पॉजिटिव हैं जिनको लगता है कि हाँ हम ये बात बोल सकते थे हमारी बात पूनम पंडित ने बोली है तो वो लोग इस वीडियो को इतना शेयर करें मेरा अनुरोध है इतना शेयर करें कि हाँ मैं देख लूँ कि हाँ ये किसानों की बात नहीं थी कि पूनम पंडित को रोकें ये यूँ भाओ की भी बात नहीं थी कि पूनम पंडित को रोकें ये चंद संगठन के लोगों की बात थी जो पूनम पंडित से कष्ट महसूस कर रहा है ये चंद संगठ करनों की बाती मैं समझ जाओंगी फिर एक वीडियो बना करके डालूंगी लाइव आओंगी मैं आप सभी से बात करूंगी मुझे जरूर बताईएगा प्लीज भूलिएगा नहीं मेरा रिक्वेश्ट है सभी से